वेल्कम टू मैं चैनल एसके नोलेज क्लास अगर आपने में चल के वितिक सस्काइब ने सस्काइब के लोड़ घंटी दो आज मैं आप लोग को बताऊंगा क्लास तेंथ का मैथमेटिक्स जो की एपी से हर बार कोस्तन पुछा जाता है आज मैं बताऊंगा आपको हल कैसे करन चलिए स्टार्ट करते हैं अब कर आफ कर दो कि वीडियो को पुरा देखना है जैसे कि दिया है कि एपी दोस कोमा पांच कोमा जीरो कोमा मैंस पांच कोमा मैंस दस डौट के दस वेग पद को ग्याद करें इसमें पर्थम पद यानि की यह बराबर जो मानेंगे हूं पहला की अब दस पहला की होजाएं या बराबर दस उसके बाद होता है डी यानि कि सरव अंकर श्ड effect केни का लेंगे की दूसरा पद जो 5 दिया है इसमें से सर पहला पर दस गाटा क्योंश से का नीकलेगा माइनश आज दी कितना निकल गया माइन 還是 कुछ उसके बाद का रहे दसवे पद जिआत करें यानि की अन बराबर सब्सक्री अन बराबर दस तो वीडियो को पुरा देखिएगा तभी समझ पाइएगा इन्टु दे तो इसमें देखिए हमको कि ए कि यह कितना दिया है ए बराबर दस निकला है पलस एन एन मैने सवने आनि एनन के जगा कितना 10 गाटा 1 इंटू D, D के जगा हमको कितना निकला है, D के जगा D के जगा, देखिए हमको कितना आया है D के जगा हमको माइनस 5 आया है, D के जगा माइनस 5 तो वहां बैठा देंगे D के जगा हम माइनस 5 बैठा देंगे माइनस 5 बैठा देंगे आप दिखिए 10 पलस 10 घटा यह कितना हो जाएगा 9 गुना यह माइनस 5 कितना माइनस 5 उसके बात क्या खरना है दस यह पलस मैनस कि हो जाएगा माइनस नो पचे पाइट आलेस कितना अगया इताली तो बराबर 10 25 घटे गात कितना बचेगा सशक्करब कर लोगोष गों घंटिक दबा दीजे मित्मेटिक शिखने के लिए और जो भी हिसाब आप से नहीं बनेगा आप हमें कमेंट किजिए मैं विसाब का सलूशन लेकर आओंगा